Function from zero to infinity, zero to infinity, that means ये भी पॉजिटिव नंबर है, ये भी पॉजिटिव नंबर है, तो फंक्शन आप बना सकते हो positive real numbers to the set of positive real numbers. ये फॉर एग्जांपल वन से स्टार्ट हो रही है अप टू सो इन्फिनिटी तक, ये जीरो से इन्फिनिटी और ये इंक्लूडिंग जीरो है, ठीक है। एफ ऑफ एक्स आपको दिया गया है x into one plus x, आपको पता नहीं वन वन ऑन टू है, तो ये y equals to x into x plus one है। ये हमने बड़ी बार क्वेश्चन कर लिया कि अगर एक्स वन और एक्स टू बिलोंग कर रहे हैं किसी सेट में तो f of x one equals to f of x two है। इस तरह के दो तीन हमारे पास आ गए, तो that means x one equals to x two है। ये आपका वन वन है, ये हमने कर लिया बड़ी बार। तो अब आपको बताना है वन वन है बट ऑन टू है या not on to, तो बाकी पहले वाली वीडियोस आपने देखी होगी तो उसमें ये हमने किया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं ऑन टू वेरीफाई करने के लिए। तो कंडीशन क्या है बच्चे, f of x equals to y आना चाहिए। तो अब फंक्शन बेशक सेम हो, इंटरवल सारा चेंज कर जाता है, इंटरवल्स ही सब कुछ बनाता है। तो ये आ जाएगा y plus y x equals to x, that means y equals to x minus x y, y equals to x and one minus y, that means x equals to y upon one minus y. तो x का जो वैल्यू है आपके पास, x आ गया y upon one minus y, ठीक है बच्चे। अब इस कंडीशन को आप ध्यान से देखिए, ये आपका जो रेंज है ये भी ज़ीरो से इन्फिनिटी तक है और ये भी ज़ीरो से इन्फिनिटी तक है, <coughs> मतलब ये भी पॉजिटिव नंबर है, इनफाइनाइट नंबर्स है। अब आपका रिजल्ट, अब जब इन्वर्स फंक्शन कर रहे हैं, अगर x है आपके पास, फंक्शन f है x to y, तो अगर g आपके पास y to x exist करता है, यही हो, तो g क्या हो जाएगा, f इनवर्स हो जाएगा। अभी जो हमने कंडीशन बनाई दैट मीन्स ये आपके पास जो ये बना दैट मीन्स ये f इनवर्स ऑफ y है, तो f इनवर्स ऑफ y है तो आपको रिजल्ट यहाँ पे मिलना चाहिए, ठीक है, x से। तो x भी आपका क्या है, ज़ीरो से लेके इन्फिनिटी तक है, तो infinite number of real numbers है, ठीक है। तो वैल्यू क्या आना चाहिए, ये रिजल्ट भी पॉजिटिव है तो रिजल्ट आपका पॉजिटिव आना चाहिए, मीन्स x आपके पास आपको पॉजिटिव मिलना चाहिए। x आपको पॉजिटिव कैसे मिलेगा, अगर x का वैल्यू यहाँ वन माइनस वाई है तो ये कंडीशन आपकी positive one minus y positive कब हो सकती है, ग्रेटर देन ज़ीरो कब हो सकती है, जब वन ग्रेटर देन वाई हो। मीन्स जब y का वैल्यू आप सब्सटीट्यूट करें और y का वैल्यू लेस देन वन हो, अगर y का वैल्यू लेस देन वन हो तभी ये कंडीशन पॉजिटिव हो पाएगी।
ऐसा ही है, y का वैल्यू लेस देन वन हो तभी ये कंडीशन पॉजिटिव हो पाएगी। तो that means y आप लोग सब्सटीट्यूट कर पाओगे सिर्फ कुछ वैल्यूज़, ऐसा ही है, y आप लोग मिनिमम वैल्यू सब्सटीट्यूट कर पाओगे <clears throat> और इसमें भी आप लोग y जो है वो वन सब्सटीट्यूट नहीं कर पाओगे, y is not equals to one, ऐसा ही है, ठीक है। तो यहाँ पे जो वैल्यू आएगी y upon one minus y आएगा, तो आपको जो रिजल्ट मिलेगा ये आपके पास इम्प्रॉपर फ्रैक्शन हो गया, और इम्प्रॉपर फ्रैक्शन हमेशा ग्रेटर देन वन आता है, तो x का जो भी वैल्यू होगा, x का वैल्यू हमेशा आएगा ग्रेटर देन वन हमेशा, लेकिन x का वैल्यू आपके पास ज़ीरो से इन्फिनिटी एग्जिस्ट करता है, तो आपको जो वैल्यू मिल रहा है x का वो मिल रहा है वन से इन्फिनिटी, तो इन वैल्यूज़ को आपको रिजल्ट नहीं मिल पाएगा। अगर ये वैल्यूज़ का रिजल्ट नहीं मिल पाएगा, x की ये वैल्यूज़ आपको नहीं मिल पाएंगी, that means x set में कुछ ऐसे एलिमेंट रह जाएंगे जो किसी के साथ लिंक नहीं है। अगर लिंक नहीं है तो that means ये फंक्शन आपका ऑन टू नहीं है। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट आपके पास f of x equals to x plus under root of x square. आपको बताना है क्या ये function from real numbers to the set of real numbers है, ठीक है। तो आपके पास क्या बनेगा, ये एफ ऑफ एक्स बन जाएगा which is equals to x, तो अंडर रूट है तो ये प्लस माइनस एक्स हो जाएगा। That means f of x किसके इक्वल हो जाएगा, एक्स प्लस एक्स और x minus x. That means f of x किसके इक्वल है, two x and zero. That means x जब आप वैल्यू सब्सटीट्यूट कर रहे हैं तो y की दो वैल्यूज आ रही है, y आपके पास टू एक्स भी आ रहा है और ज़ीरो भी आ रहा है। That means एक एलिमेंट की आपको दो इमेजेस मिल रही हैं, तो अगर एक एलिमेंट की दो इमेजेस हों तो वो फंक्शन ही नहीं होता है, वो फंक्शन ही नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा, इस आपको कैंसिल कर दीजिए इसको, आप आ जाएगा नन ऑफ these, ये फंक्शन ही नहीं है बेसिकली, ठीक है। नेक्स्ट आ जाएगा आपके पास function from natural numbers to the set of natural numbers defined by f of n equals to n square upon 2n plus 1, n is odd and n is even, ठीक है। आपको बताना है ये फंक्शन आपके पास सर्जेक्टिव है, इंजेक्टिव है या क्या कंडीशन है, ठीक है। तो वन वन है या ऑन टू है, ठीक है, इंजेक्टिव सर्जेक्टिव जो भी कंडीशन है। तो आप लोग यहाँ पे देखेंगे ये natural numbers to the set of natural numbers condition है, Natural numbers to the set of natural number one two three four five six one two three four five six up to seven चलता रहेगा। तो आप यहाँ पे देखेंगे अगर एन ऑड होगा तो एन स्क्वायर आ जाएगा, एन ऑड होगा तो अगर एन वन है तो वन स्क्वायर आ जाएगा, तो वन का इमेज आपको वन मिलेगा, ठीक है। एन अगर इवन है तो एन अगर टू है तो क्या आ जाएगा, two n plus one, two two ज़ा फोर प्लस वन फाइव आ गया, टू का इमेज फाइव आ गया, ठीक है। थ्री अगर थ्री है तो थ्री स्क्वायर आ जाएगा, three square three square nine हो जाएगा, ठीक है। तो एफ ऑफ थ्री आ गया आपके पास, थ्री स्क्वायर कितना होता है बच्चे, three square seven eight nine कर लीजिए, नाइन आ गया। एन अगर थ्री है तो थ्री स्क्वायर कितना आ जाएगा, नाइन, लेकिन एन अगर फोर है तो कितना आ जाएगा, फोर इवन है, फोर इवन है, इवन क्या आ जाएगा टू एन प्लस वन, तो two multiplied by four plus one, two four ज़ा एट प्लस नाइन, तो थ्री का इमेज भी बच्चे नाइन है और फोर का इमेज भी नाइन है, तो that means f of three equals to nine है और एफ ऑफ फोर भी इक्वल्स टू नाइन है, तो दो एलिमेंट का सेम इमेज आ रहा है, that means function is not one one, ठीक है, नॉट वन वन। अब आ जाएगा ऑन टू, तो आप देखेंगे टू के लिए फाइव आ रहा, तो अब यहाँ पे ये जो एलिमेंट बच रहे हैं इनकी कोई प्री इमेज नहीं है, that means also not onto, ठीक, वन वन है और ना ही ऑन टू है, ठीक है, तो नीदर इंजेक्टिव नॉर सर्जेक्टिव। उसके बाद आ जाता है आपके पास लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन क्या है आपके पास, which of the following function is one one but not onto. आपको बताना है इनमें से कौन सा फंक्शन आपका वन वन है और ऑन टू नहीं। पहले हम देखेंगे वन वन कौन सा है, ठीक है। तो वन वन के लिए क्या है, टू एक्स प्लस थ्री, तो एफ ऑफ एक्स, ठीक है। पहला फंक्शन है natural numbers to the set of natural numbers. तो बच्चे आपके पास स्कोप बड़ा लिमिटेड है, क्या है, एक्स आप लोग वन सब्सटीट्यूट करेंगे तो एफ ऑफ वन कितना आ जाएगा आपके पास, two multiplied by one plus three, तो two multiplied by one plus three is five. X आप टू सब्सटीट्यूट करेंगे तो एफ ऑफ टू कितना आ जाएगा, two multiplied by two plus three, seven. तो ऐसे चलता रहेगा, अलग वैल्यूज़ होंगी तो आपके पास अलग ही रिजल्ट आएंगे। ये फंक्शन वन वन है। दूसरा भी देख लेते हैं, ये function from real numbers to the set of real numbers है। तो फंक्शन है, अगर आप वन सब्सटीट्यूट करते हैं बच्चे तो एफ ऑफ वन कितना आता है, four multiplied by one plus three upon five which is equal to seven upon five. लेकिन एक्स अगर आपके पास वन अपॉन फोर हो तो f of one upon four किसके इक्वल आ जाता है, four multiplied by one upon four plus three upon five. ये कैंसिल हो जाएगा तो ये आ जाएगा वन प्लस, आप इसको कर लीजिए <clears throat> एक मिनट, ठीक है, तो आपके पास ये जो वैल्यूज़ हैं ये वन वन फंक्शंस हैं, ये आप ये एक्स वन प्लस एक्स वाली कंडीशन हमने कर ली है बड़ी बार, तो ये दोनों फंक्शंस आपके वन वन है, आप लोग इसको कर सकते हैं। थर्ड एंड फोर्थ को आप लोग देखिए, ये डायरेक्ट आपके पास वन वन नहीं है। एक्स आप लोग ज़ीरो डालेंगे तो ये आ जाएगा ज़ीरो माइनस ज़ीरो थर्ड, तो ज़ीरो आएगा, लेकिन x अगर आप वन डालेंगे तो ये वन क्यूब माइनस वन ये फिर ज़ीरो आएगा। तो दो एलिमेंट का सेम इमेज है तो ये फंक्शन आपका वन वन नहीं है, तो ये इस लिस्ट से भी बाहर हो जाता है। सेकंड आ गया आपके पास, आ, ये कंडीशन देख लीजिए, एक्स मॉडुलस ऑफ एक्स है, तो x अगर आप वन डालेंगे तो वाई किसके इक्वल आ जाएगा, log of one plus one two, और x अगर आप माइनस वन डालेंगे तो ये आ जाएगा y is equals to minus one का मॉडुलस अगेन पॉजिटिव हो जाएगा, ये अगेन लॉग ऑफ टू आ जाएगा, तो दो का अगेन सेम रिजल्ट है, तो ये भी आपका रेस से बाहर है। अब यही दो एलिमेंट बचते हैं, ठीक है। अब इनमें से फर्स्ट है, अब आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऑन टू नहीं है। ऑन टू नहीं है तो हम लोग देख लेते हैं y is equals to two x plus three, तो y किसके इक्वल आएगा, minus two equals to minus three equals to two x, ठीक है। तो ये आ जाएगा y minus three upon two equals to x. ये जो दो कंडीशन है वन वन आपको करना है, तो वन वन इसको आप same images equals to same element से कर सकते हैं, ये बड़ा इजी है, ये इजीली हो जाएगा। अब आप इसको देखेंगे तो ये कंडीशन आपको क्या चाहिए, फर्स्ट है natural numbers to the set of natural numbers, लेकिन ये कंडीशन माइनस थ्री है, लेकिन अगर नेचुरल नंबर अगर आप x equals to one substitute करते हैं तो ये क्या आ जाएगा, one minus three upon two which is equals to minus two upon two which is equals to minus one. तो x का वैल्यू आया माइनस वन। जब x आप वन डाल रहे हो तो आपको वैल्यू नेगेटिव वन मिल रहा है, नहीं y आप सॉरी y आप वन डाल रहे हो, यहाँ पे जब आपने y का वैल्यू वन डाला तो x आपको माइनस वन मिला। अब ये कंडीशन है natural numbers to the set of natural numbers. यहाँ पे आपका y है, y के लिए आपको x में जो वैल्यू मिल रहा है वो माइनस वन है, लेकिन नेचुरल नंबर में माइनस वन पॉसिबल नहीं है। दैट मीन वन के लिए कोई भी प्री इमेज नहीं है। अगर वन के लिए कोई प्री इमेज नहीं है तो ये फर्स्ट कंडीशन जो है ये आपका ऑन टू नहीं है, तो आपका रिजल्ट करेक्ट है, जो है जो ऑप्शन पूछा गया है वो फर्स्ट है। तो ये आ गया आपके पास, ये था आपके पास assignment solution for day two. तो इनको सॉल्व कीजिए और आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, ठीक है। आज के लिए इतना ही रखते हैं, अगर कोई डाउट है तो आप ग्रुप में ज़रूर शेयर कीजिए, उस पर बात करेंगे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you for the class.